हर दिन साथ बार हनुमान चालीसा का पाट करने से आर्थिक स्थिती मजबूत होती है कारोबार में उन्नती होती है और अगर आप नौकरी करते हैं तो आपको प्रमोशन और तरक्की मिलने से कोई नहीं रोख सकता है हनुमान चलीसा हिंदू धर्म में हर भगवान की एक विशेश चालीसा होती है नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में तो आप सब मंगल कुशल होंगे हनुमान जी की कृपा आप पर सदा बनी रहे आज का अध्याय कुछ अध्भुत हनुमान चालीसा साथ बार पढ़ने से क्या होता है तो पढ़ते हैं दोस्तों आज के अध्याय की ओर पढ़ते हैं जिसे पढ़ने से भक्तों पर भगवान की असीम कृपा बनी रहती है इसी तरीके से मंगलवार त्यूस्डे के दिन अगर हनुमान चालीसा पढ़ं करना चाहिए, आए हम आपको बताते हैं, इस दिन पढ़े साथ बार हनुमान चालिसा, वैसे तो हर दिन भगवान का दिन होता है आप किसी भी दिन किसी भी समय हनुमान चालीसा का पाट कर सकते हैं लेकिन कहा जाता है कि अगर मंगलवार और शनिवार को साथ बार हनुमान चालीसा का पाट किया जाए तो ये बहुत शुभ माना जाता है आप हनुमान चालीसा का पाट सुबह या शाम के समय लाल रंग के आसन पर बैट कर करें कहते हैं ऐसा करने से पवन पुत्र हनुमान प्रसंद न होकर आपको आशीरवाद देते हैं इतना ही नहीं अगर आपके पास समय है तो आप रोज साथ बार हनुमान चालीसा का चाप भी कर सकते हैं साथ बार हनुमान चालीसा पढ़ने के फाइदे दर को दूर भगाएं अगर आप रोज सुबह अब उठकर साथ बार हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं तो किसी भी व्यक्ति को किसी प्रकार का डर नहीं सताता है और उसे भय से मुक्ति मिल जाती है नकारात्मक्ता होती है दूर नियमित रूप से साथ बार हनुमान चालीसा का पाट करने से घर से नकारात्मक्ता दूर होती है और पॉजिटिव एनरजी का संचार होता है डर को दूर भगाएं अगर आप रोज सुबह उठकर साथ बार हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं तो किसी भी व्यक्ति को किसी प्रकार का डर नहीं सताता है और उसे भाय से मुक्ती मिल जाती है नकारात्मक्ता होती है तूर नियमित रूप से साथ बार हनुमान चालीसा का पाठ करने से घर से नकारात्मक्ता दूर होती है और पॉजिटिव एनरजी का संचार होता है सुक शान्ति और समर्द्धि लाए हनुमान चालीसा का पाट करने से घर में सुक्षानती और सम्रिती आती है आप मंगलवार या शनिवार को साथ बार हनुमान चालीसा का पाट कर सकते हैं या फिर रोज एक बार कम से कम हनुमान चालीसा का पाट जरूर करें आर्थिक स्थिती में होगा सुधार हर दिन साथ बार हनुमान चालिसा का पाठ करने से आर्थिक स्थिती मजबूत होती है कारोबार में उन्नती होती है और अगर आप नौकरी करते हैं तो आपको प्रमोशन और तरक्की मिलने से कोई नहीं रोग सकता है नासे रोग हरे सब पीरा जो सुमिरे हनुमंत बल पीरा मानसिक अन्शाति से आप खिरे हैं तो हनुमान चालासी का पाट करने से सुकून महसूस होगा आपके अंदर हर तरह का डर दूर होगा अगर आप बहुत अधिक नकारात्मक सोचते हैं तब तो आपको जल्द ही हनुमान चालीसा का पाट शुरू कर देना चाहिए आज यानि मंगलवार के दिन हनुमान जी की पूजा की जाती है मंगलवार का दिन बजरंग बली को समर्बित होता है बवन उत्र हनुमान जी, लौड हनुमान के भक्त इस दिन विधी अनुसार पूजा आराधना करते हैं ऐसा कहा जाता है कि कोई भक्त हनुमान जी के दर से खाली हाथ नहीं लोटता है यदि आप श्रधा भाव और सच्चे दिल से हनुमान जी की पूजा करते हैं उनकी भक्ती करते हैं तो यह इसी जन्म में आपको काम भी आएगी और कई तरह के लाभ भी होंगे मृत्यू के बाद भी आत्मा का साथ देगी आप हनुमान जी को खुश करने के लिए प्रत्येक मंगलवार को कई तरह के उपाय भी कर सकते हैं जोतिशाचारिय और हस्तरेखा शास्त्री पंडित विनोत सोनी पौत्तार कहते हैं कि भगवान हनुमान जी को कल्यूग का सबसे जागरत देवता बताया गया है ऐसा कहा जाता है कि इन्हें एक वर्दान राप्त है जिसके अनुसार जब तक धरती और मानव जाती रहेगी तब तक यहां इनका वास रहेगा बजरंग बली की एक खासियत ये है कि वे अपने भक्तों की तबस्या भक्ति नहीं बलकि उनकी भावनाओं को देखते है यदि आप सच्चे दिल से पूजा करते हैं और आपकी भक्ति पवित्र है तो वे तूरंध अपने भक्तों की समस्याओं परिशानियों को सुनकर उसका निवारण करते हैं साथ बार हनुमान चालीसा पढ़ने से क्या होता है हनुमान चालीसा हिंदू धर्म में बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है और इसे नियमित रूप से पार्ट करने से कई लाब हो सकते है निम्न लिखित हैं कुछ लाब जो हनुमान चालीसा पढ़ने से हो सकते हैं एक, मानसिक शांती हनुमान चालीसा पढ़ने से मानसिक चंचलता कम होती है और आपका मन शांत होता है दो, भक्ती बढ़ती है हनुमान चालीसा पढ़ने से हमारी भक्ती बढ़ती है और हम हनुमान जी के प्रति अधिक भक्ती और श्रध्धा विक्षित करते हैं तीन, रक्षा करता है हनुमान चालीसा के पाट से हनुमान जी हमें अपनी रक्षा करते हैं और हमें संकट से बचाते हैं चार, सेहत बनी रहती है हनुमान चालीसा पढ़ने से हमारी मानसिक और शारीरिक सेहत बनी रहती है 5. आर्थिक लाब हनुमान चालीसा पढ़ने से आर्थिक लाब हो सकते हैं और हमें धन संबंधी समस्याओं से निजात मिल सकती है 6. संतुलित जीवन हनुमान चालीसा पढ़ने से हमारा जीवन संतुलित बनता है और हमारे जीवन में सुख और समर्द्धी आती है इसलिए हनुमान चालीसा पढ़ने से हमारी आत्मिक और शारिरिक ताकत पढ़ती है और हमें शान्ती और समर्द्धी की प्राप्ती होती है साथ बार हनुमान चालीसा पढ़ने से क्या होता है हनुमान चालीसा हिंदू धर्म में बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है और इसे नियमित रूप से बाठ करने से कई लाब हो सकते हैं निमनलिखित हैं कुछ लाब जो हनुमान चालीसा पढ़ने से हो सकते हैं एक, मानसिक शांती हनुमान चालीसा पढ़ने से मानसिक चंचलता कम होती है और आपका मन शांत होता है दो, भक्ती बढ़ती है हनुमान चालीसा पढ़ने से हमारी भक्ती बढ़ती है और हम हनुमान जी के प्रति अधिक भक्ती और श्रधा विक्सित करते हैं तीन रक्षा करता है हनुमान चालीजा के पाट से हनुमान जी हमें अपनी रक्षा करते हैं और हमें संकट से बचाते हैं चार, सेहत बनी रहती है हनुमान चालीसा पढ़ने से हमारी मानसिक और शारिरिक सेहत बनी रहती है पांच, आर्थिक लाब, हनुमान चाल हनुमान चालीसा को साथ बार क्यों पढ़ा जाता है 21 बार हनुमान चालीसा पढ़ने से क्या होता है क्या हनुमान चालीसा का सौ बार पार्ट वास्तव में मनो कामनाओं की पूर्थी करता है इसे करने की विधी क्या है हनुमान चालीसा एक सौ या एक सौ आठ बार पढ़ना चाहिए इससे क्या फाइदा होता है क्या मुझे प्रति दिन 108 बार हनुमान चालीसा पढ़नी है देखिए सबकी आंतरिक उर्जा अलग-अलग होती है सात्विक उर्जा भी अलग-अलग होती है किसी मंत्र या किसी स्तुति को पढ़ने की सूक्षमता, विश्वास, तृढ़ता और सबसे बड़ी बात कि अपने अंतर्मन की कहराई से की गई पुकार से कोई भी स्तुति अपने इश्ट प्रभू को सम्मुख कर देती है मैं हनुमान चालीसा पढ़ती हूँ, तो क्या महसूस करती हूँ? या फिर दूसरा, कोई पढ़ता है तो वहाँ क्या, महसूस करता है कोई भी आपको उतना भार पूर्ण तरीके से नहीं बता सकता इसके लिए आपको स्वयन महसूस करना होगा तब ही आप समझ सकते हैं आप हनुमान जी के मूर्तिया फोटो के आगे आसन पर बैठे जाए आख बंद करते हुए अपने मन और शरीर को शांत करे पूरी तरह से शांत कोई मनोविकार नहीं अब आप ये आप खुद पढ़िए और अनुभव कीजिए हनुमान चालीसा पढ़ने से हर प्रकार से लाब मिलता है जै श्री राम जै हनुमान हनुमान चालीसा बढ़ाने से आर्थिक समसियाओ से चुदकरा मिलता है हनुमान चालीसा एक दिन में कितनी बार पढ़ना चाहिए हनुमान चालीसा पढ़ते समय क्या साबधानी बरतनी चाहिए हनुमान चालीसा कितने दिन में सिद्ध हो जाती है लगाकर साथ बार हनुमान चालीसा का बाट करने से शनी मजबूत होता है हनुमान चालीसा पढ़ने से हनुमान जी की कृपा प्राप्त होती है और भक्त की सभी मनों कामनाएं पूर्ण होती है यह चालीसा भक्तों की रक्षा करती है और उन्हें सभी बुराईयों से बचाती है इसके अलावा हनुमान चालीसा पढ़ने से मन में शान्ती और सकारात्मक उर्जा का आभास होता है साथ ही यह चालीसा भक्त को सुख, सम्रिध्धी, स्वस्थता और सफलता की प्राप्दी में मदद करती है हनुमान चालीसा के चमतकारिक लाभों मार शौर्ट्स हनुमान, facts are viral, डर नहीं लगता हनुमान चालीसा एक प्रसित हिंदी भजन है जो हनुमान जी की महिमा को स्तुती करता है इसे पढ़ने या सुनने के कई लोग मान्यता से मानते हैं कि इसके अध्यायों का पाठ या अवचन करने से अनेक प्रभाव हो सकते हैं मनो योग शक्ति हनुमान चालीसा के बाट से आध्यात्मिक तृष्टी से मन को शान्ती, स्थिर्था और ध्यान में स्थाना अंदरित किया जा सकता है इसे पढ़ने से मन की योग शक्ति विक्सित हो सकती है और ध्यान की प्राप्ति हो सकती है संकट निवारण हनुमान चालीसा का पाट अनेक लोगों के अनुभवों के अनुसार विपदा, संकट और अभिशापों को दूर करने में सहायता कर सकता है हनुमान जी को संकट मोचक और रक्षक माना जाता है और इसलिए उनकी आराधना और चालीसा का पाट उनकी कृपा और सन्रक्षा को प्राप्त करने में मदद कर सकता है शक्ति और बल हनुमान चालीसा के बाट से मान्यता से माना जाता है कि व्यक्ति को भयंकर शक्ति और बल प्राप्त हो सकता है ये शक्ति व्यक्ति को भारी संकटों, युथ और गठिनाईयों के सामने सशक्त बना सकती है भक्ति और समरपण, हनुमान चालीसा के बाट से व्यक्ति की भक्ति और समरपण बढ़ सकती है हनुमान जी की सेवा और उनकी कृपा को प्राप्त करने का एक माध्यम है और इसे पढ़ने से व्यक्ति का मन इश्वर की ओर संरचित हो सकता है हालांकि यह धार्मिक मान्यता है और व्यक्ति की आस्था पर निर्भर करता है इसे वास्तविक्ता के रूप में लेने से पहले हमेशा अपने धार्मिक और आध्यात्मिका दर्शों के साथ बरामर्श करना है